इस वीडियो में जानेंगे वृत्त पर, गोले पर दिशा और दूरी के प्रश्नों को कैसे हल करते हैं बिना विचलित हुए, क्योंकि इसकी जो शब्दावली है दक्षिणाव्रत, वामाव्रत, पूर्व से पश्चिम और पश्चिम से पूर्व, ये विचलित करने वाली शब्दावली है। गोले पर कोई दिशाएं नहीं होती, इसलिए इसमें विचलित होकर अक्सर उत्तर गलत हो जाते हैं, उल्टी दिशा में चला देते हैं। अब उल्टी दिशा में चलाने से कैसे बचे, उस पर के लिए आप वीडियो को ध्यान से देखिए। सबसे पहले शुरू करते हैं दक्षिणाव्रत। दक्षिण से द से दक्षिण और द से दाएं, दोनों हमेशा ध्यान रखिए, द से दक्षिण, द से दाएं। अब आता है पूर्व से पश्चिम। कई बार पेपर में पूर्व से पश्चिम लिखा रहता है, तब विचलित हो जाएंगे किधर को चलाए। तब अंग्रेजी वर्जन देख लीजिए प्रश्न का, clockwise घड़ी की दिशा में। हमेशा इस प्रश्न में अंग्रेजी वाला हिस्सा जरूर देखें, वहाँ clockwise या anticlockwise लिखा मिलेगा, उससे पता चल जाएगा कि घड़ी की दिशा, घड़ी की सुई की दिशा में चलना है या उसके विपरीत चलना है। अब आगे देखिए, कई बात जानने की है। कागज पर जो दिशाएं होती है, ऊपर की तरफ होता है उत्तर और नीचे होता है दक्षिण। कागज पर आप चाहे किधर भी मुंह करके बैठे हो, ऊपर उत्तर होगा और नीचे दक्षिण होगा कागज पर। दाहिने हाथ पर, जिधर आपका दाहिना हाथ है उधर पूर्व होगा और जिधर बायां हाथ है उधर पश्चिम होगा। इस तरह से कागज पर हल करेंगे, दिशाएं कागज पर यही होती हैं। चारों दिशाएं 90-90 डिग्री की दूरी पर होती है, क्योंकि गोला एक वृत्त 360 डिग्री का होता है। 360 डिग्री का जब उसके चार बराबर हिस्से कर देंगे तो ये चारों हिस्से 90-90 डिग्री के हो जाएंगे। अब इसी पे प्रश्न निकालते हैं। जब लिखा हो कि पूर्व से पश्चिम चला, दक्षिणाव्रत चला, यानी घड़ी की सुई की दिशा में चला, तो हमेशा पूर्व से जो पश्चिम है ये विचलित करने वाला होता है। पूर्व से पश्चिम हमेशा यहाँ देखो दक्षिण की तरफ चला दो, अब दिशा पता चल गई कि ऐसे चलना है। और यदि लिखा हो पश्चिम से पूर्व, तो पश्चिम से भी दक्षिण की तरफ ही चला दो, उससे पता चल जाएगा कि ऐसे चलना है। इस दोनों, दोनों तरफ से, पश्चिम से चलना हो या पूर्व से चलना हो, उत्तर को नहीं देखना, पहले अपना पेन चलाकर दक्षिण की तरफ को देखना, उससे चलने की दिशा पता चल जाएगी और उत्तर गलत नहीं होगा, गलत होने से बच जाएंगे। इस तरह से यानी दक्षिणाव्रत घड़ी की सुई की दिशा में, और इसमें एक और अंतर आता है कि वह व्यक्ति किधर मुंह करके खड़ा है। अब मुंह करके खड़ा होने पे भी दाएं और बाएं को चलता है, दक्षिणावर्त चलता है, दाएं और बाएं को चलता है। दाएं को वो जिधर उसका दायां होगा मुंह के हिसाब से तब चलेगा। मगर 90 डिग्री वाला मैटर और देख लीजिए, 90 डिग्री हो गया। अब इनके यदि हम बीच में आधा कर दे बीच में से, तो ये 45 डिग्री हो गया। अब 45 डिग्री को भी यदि आधा कर देंगे तो साढ़े बाईस डिग्री हो गया। अब साढ़े बाईस डिग्री को भी आधा करेंगे तो ग्यारह दूनी बाईस, ग्यारह और दशमलव दो पाँच इतना डिग्री हो जाएगा, सवा ग्यारह डिग्री हो जाएगा। इस तरह से 90 डिग्रियों का विभाजन कर लेते हैं जब ज़रूरत पड़ती हो। अब मान लीजिए प्रश्न आता है कि एक व्यक्ति खड़ा है कहीं और वह दक्षिणाव्रत, दक्षिणाव्रत 180 डिग्री गया, 180 डिग्री दक्षिणाव्रत गया और फिर 270 डिग्री वह वापस आ गया या वामाव्रत आ गया। तो कहीं भी किसी भी दिशा पे खड़ा कर सकते हो उसको। मान लीजिए यहाँ खड़ा है वह उत्तर दिशा पे, तो 180 कहाँ जाएगा, 90 डिग्री एक खाना, 90 दो खाना, 180 यहाँ आ गया। फिर लिखा है 270 वामाव्रत गया, वो वामाव्रत गया यानी वापिस गया, तो 180 तो ये गया और फिर 90 डिग्री ये गया। अब प्रश्न आएगा कि किस दिशा में है, पश्चिम दिशा में है, स्पष्ट हो गया। अब दूसरा प्रश्न हो सकता है, कुछ भी हो सकता है कि एक व्यक्ति दक्षिणाव्रत 90 डिग्री गया, यहाँ पर आ गया, तो अब कहाँ गया वो, पूर्व में आ गया, और फिर 135 डिग्री वापस हो गया या वामाव्रत गया, तो 90 वापस ये गया जो आया था, और 35 डिग्री और कहाँ चलाएंगे, 45, 90 और 45 135 हो जाएंगे। तो इसके बीच में आएगा, यहाँ बीच में कौन दिशा है, ये उत्तर पश्चिम दिशा है। और इन दिशाओं के जो नामकरण होते हैं ये उत्तर और दक्षिण से होते हैं, ये मुख्य दिशाएं हैं दोनों, उत्तर और दक्षिण, इनसे ही इनके नामकरण रखे जाएंगे। अब देखिए ये बीच की दिशा हुई, ये कहलाएगी उत्तर पूर्व, न के पूर्व उत्तर, उत्तर पूर्व। ये दिशा कहलाएगी उत्तर पश्चिम। अब ये दिशा कहलाएगी नीचे वाली दक्षिण पश्चिम, और ये दिशा कहलाएगी पूर्व की तरफ की दक्षिण पूर्व। इनमें से ये जो उत्तर पूर्व दिशा है, उत्तर पूर्व दिशा है, इसका नाम भी अलग से है, इसका नामकरण है ईशान। इस दिशा का नाम है ईशान। ईशान क्रिकेट खिलाड़ी है, उससे याद रखिए। उत्तर पूर्व दिशा को ईशान दिशा भी कहते हैं। और इस प्रकार अब उत्तर जब हल करना होगा, दिशा की वह विचलित नहीं होंगे दिशा में। पूर्व से पश्चिम, पूर्व से पश्चिम सीधा दक्षिण में चलो, ऐसे ये हो गई चलने की दिशा। पश्चिम से पूर्व ये हो गई दिशा। अब देखते हैं वामाव्रत। वामाव्रत यानी घड़ी की सुई के विपरीत, घड़ी की सुई के विपरीत। पहले बताया जा चुका है कागज पर ऊपर की तरफ होता है उत्तर, यहाँ उत्तर हो गया, और नीचे होता है दक्षिण, यहाँ दक्षिण हो गया। दाहिने हाथ पे पूर्व, ये हमेशा याद रखिए, और बाएं हाथ पर पश्चिम, ये दिशाएं हो गई। अब बीच में से विभाजन कर दिया, ये 180 डिग्री हो गया। अब इसको काट दिया, बीच में से 90-90 डिग्री हो गए। इस प्रकार जब भी वामाव्रत चलना हो तो इसका अर्थ है वाय वैसे वामाव्रत और वैसे बाएं दोनों एक जैसे हैं, एक ही वर्ण से बने हैं। तो यहाँ तक तो विचलित नहीं होंगे वामाव्रत बाएं anticlockwise, मगर पश्चिम से पूर्व जब लिखा होगा, पश्चिम से पूर्व, अब सीधे थोड़ा ही चलेंगे पश्चिम से पूर्व, इसमें जाएंगे सीधे दक्षिण की तरफ, ये दिशा रहेगी चलने की, चाहे कहीं भी खड़ा हो। अब यदि कहे कि वह यहाँ खड़ा है, मान लीजिए यहाँ 45 डिग्री ये है, यहाँ खड़ा है वो इस 45 डिग्री के कोण पर, ये दिशा हो गई उत्तर पूर्व, उत्तर पूर्व में खड़ा है। अब वह चलता है पश्चिम से पूर्व दिशा में चलता है, पश्चिम से पूर्व दिशा तो ये है, यहाँ से देख लिया हमने, इधर को चलेंगे तो उसको हमेशा इधर को चलाएंगे। और यदि लिखा आ जाए कि वह पूर्व से पश्चिम को चला, तो पूर्व यहाँ होता है दाहिने हाथ पे, तो पूर्व से पश्चिम ऐसे चलेगा, और यहाँ खड़ा है तो हम उसको ऐसे चलाएंगे इस तरफ को, कभी उत्तर गलत नहीं होगा। यही वो कारण है जिससे उत्तर गलत होते हैं, सब कुछ जानते हुए भी। एक बार फिर ध्यान से देख लीजिए, यदि लिखा है कि पूर्व से पश्चिम, पूर्व से पश्चिम, तो पूर्व यहाँ होता होता है, तो पूर्व से पश्चिम का मतलब है ऐसे जाएगा, ये दिशा है, कहीं भी खड़ा हो गोले पे इस दिशा में चलेगा। यहाँ खड़ा है तो इधर को चलेगा, यहाँ खड़ा है तो इधर को जाएगा, इस दिशा को चलेगा। और यदि लिखा हो पश्चिम से पूर्व, तो पश्चिम यहाँ होता है, पता लगा लीजिए कि चलेगा किधर को, बस फिर गलत नहीं होगा। पश्चिम से पूर्व ऐसे चलेगा, यहाँ खड़ा है तो ऐसे चलेगा, यहाँ खड़ा है तो इधर को जाएगा, इसी तरह से ये चलने की गति होगी। इस प्रकार आप, और कोण बता ही दिया है, इसके कोण जब चार विभाजन हो जाएंगे टोटल 360 डिग्री का गोला होता है।
जितने इससे हो जाए उससे भाग कर दो, कोण पता चल जाएगा। नब्बे डिग्री का आधा पैंतालीस डिग्री हो गया। इस तरह से बीच वाली दिशाएं पैंतालीस डिग्री होती है और इनका भी आधा कर दे तो साढ़े बाईस डिग्री हो जाएगा। फिर उससे भी नीचे कभी-कभी सवाल आ जाता है और साढ़े बाईस को जब आधा करेंगे तो ग्यारह पॉइंट दो पाँच डिग्री, ऐसा यहाँ तक का प्रश्न भी कभी-कभी आता है। अब उम्मीद है गलत नहीं होगा। एक बार अंत में फिर देख लीजिए। दक्षिणावर्त या फिर पूर्व से पश्चिम, ये दिशा हो गई। दक्षिणावर्त पूर्व से पश्चिम ऐसे चलेगा, दक्षिणावर्त पूर्व से पश्चिम घड़ी की सुई की दिशा में। और इसका उल्टा वामावर्त पश्चिम से पूर्व anticlockwise. हमेशा अंग्रेजी पोर्शन जरूर देखिए इस प्रश्न में। anticlockwise पश्चिम से पूर्व ये चलेगा इस तरह से, कहीं भी खड़ा हो जहाँ खड़ा है इस प्रकार चलेगा।